अस संसार में असुर राज का विस्तार हो चुका है जो शेकरी अधर्म बन आयोध्या में विस्तनित होगा और उसका प्रारंब गया से होगा जब तुमारे प्रभूश्री राम दौरा पिंडदान असफल होगा रावन वध के साथ जिस अधर्म का नाश प्रभूश्री राम ने किया है वो पुनह जागरत नहीं हो सकता कुछ नहीं कर सकोगे, तुम मरकाट, तुम दोनोंने शक्ती से चल से, तशानन रावण का तो बाद कर दिया. किन्तु मुझे नहीं मिटा सकोगे, क्योंकि मैं तब तक जीवित रहूंगा, जब तक लोगों की सोच में महत्व कांचा, काम, इर्शय जीवित रहेंगे, मेरा कारी यहां पूर्ण हो गया है. कुछ नहीं कर सकोगे तुम आनुमान, कुछ नहीं, नहीं मिटा पाओगे मुझे, सोच पदल कर तुमारे प्रभू की सोच को द्वस्त करूँगा मैं. प्रभू श्री राम के कार्य को कभी आसफल नहीं होने दूँगा मैं. जो भी इसने किया है, उसे उलट दूँगा. जए श्री राम! सब कुछ मेरे और इनके समक्षुआ है. फिर पुजारी जी, उनके शिश्व, पास्वायाम गौ माता, इस सत्य को क्यों स्वीकार नहीं कर रहे हैं? कि हमारे पुर्वजों ने स्वायाम अपने हाथों से पिंड़दान स्वीकार किया है. किन्तु मैंने तो ऐसा कुछ नहीं देखा. पता नहीं माता क्या कह रही है? माता फलगुनी, आप भी तो साक्षी हैं. कि आप ही के समक्ष, स्वायम पुर्वजों ने अपने हाथों से पिंड़दान स्वीकार किये हैं. आप के ही पवित्र जल में वो मुझे दिखाई दिये थे. अब आप ही अपने श्री मुख से इस सत्य को स्वीकार कीजिए. यदि मैंने सत्य कह दिया, तो पिंड़दान की विधी यही समाप्थ हो जाएगे. और प्रभु श्रे राम यहां से प्रस्थान कर देंगे. नहीं देवी, आपको ब्रहम हुआ है. मैंने तो ऐसा कुछ नहीं देखा. कोई नहीं रोक सकता मुझे, क्योंकि मैंने अपना कारियर अपने जन्म से प्रारंब कर दिया है. दुश्माण रहे मरकाट. सोच बदलता हूँ मैं सबकी. असत्य के आवरांग से सत्य को ढखने का इन सभी का ये अशोबनी अप्रयास मेरे क्रोध को जागरित कर रहा है. परन्तु इन सभी ने सत्य का परित्या क्यों किया? आप सभी ने ऐसे मिथ्या वचन कहें, विश्वास नहीं होता. आपके सामानी आचरन के विप्रीत, आपकी सोच में असत्य कहां से गुल गया? ऐसे पवित्र कार्य में असत्य बोलने के लिए आप सभी भीशन श्राप के पात्र है. माता, आप सर्वता उचित कह रही हैं. परन्तु आपने ही अभी कहा, असत्य और मिथ्या इन सब के आचरन में नहीं था. ये सभी असुर निकुम्भ की आशुरी सोच से प्रभावित हैं. वो दुष्ट सर्वत्र अपने राक्षर सी सोच का प्रचार कर रहा है माता, जिसका ये दुष्ट परिणाम है. परन्तु मैं चकित हूँ कि संपूर्ण जगत का मार्ग दर्शन करने वाले आज इतनी सरलता से अपने ही बताए मार्ग से कैसे भटक गए? ये क्या अनर्थ कर दिया मैंने? गव माता, धर्म की प्रतीक हैं आप. आप सदैव परोपकार करती हैं. अपने दूद से सबका पालन पोशन करती हैं आप. माता, अपने कैसे किसी और की निक्रिष्ट सोच को ग्रहन कर लिया? कहते हैं सरीता तो दुर्गम परवतों को भी काट कर, अपने जल को प्रवाहित कर, सभी को शीतलता और जल रुपी जीवन आधार प्रदान करती हैं. आश्चर्य, आज इतने तुछ पत्थर ने इस जीवन दाइनी सरीता को उसके मार्ग से प्रमित कर दिया? माता, मन की तन की स्वच्छता की प्रतीख हैं आप, अपने प्रभाव से औरों के मन को पवित्र करती हैं, फिर आपने अपने हृदय में अशुधी को कैसे प्रवेश करने दिया? मुझे ख्षामा कर दीजे देवी सीता, ग्यात नहीं कैसे और किसके प्रभाव में आकर मेरी मती ब्रहमित हो गए, और मैंने असत्य वचन कहकर इतना बड़ा अपरात कर दिया, माता, माता, राक्ष्यसी सोच से प्रभावित होकर हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई, जिसके लिए मैं क्षमा योग्य नहीं हूँ, मेरा आपसे निवेदन है कृपया, हमें कठोर से कठोर दंड दीजे, आप सभी असत्य और अधर्म की काली सोच से प्रभावित होकर असत्य कहा हूँ, इसलिए मैं आप सबको श्राब देकर दंडे तवश्य करूँ, परन्तु हाँ, आपने अपनी भूल स्विकार कर शमा याच्ना की, इसलिए मेरा श्राब अंतता आपके उद्भार का कारण बनेगा। परन्तु हाँ, भूजन के लोग में असत्य का साथ देने के कारण, मैं आपको श्राब देती हूँ, याज से आपके मुख को अपवित्र माना जाएगा। परन्तु अपने भूल को स्विकार करने के फल स्वरू, आपके गोबर को शुद्ध माना जाएगा। जहाँ गोबर होगा, वहाँ माता लक्षमी का वास होगा। कोई भी भूजा, आपके दूद्ध और गोबर के द्वारा शुद्धी करन के बिना पूर्ण नहीं होगा। दान के लालज में आपने असत्य कहा। इसलिए मैं आपको श्रापित करती हूँ, कि आज से आपका जीवन दान पर ही आधरित होगा। परन्तु ये भी सत्य है, दरिद्रो नारायन, अर्थात, निर्धन को ही प्रभुष्टी नारायन की सेवा करने का सरवाधेक अपसर प्राप्त होता है। जिसके फल स्वरुप, उन्हें ही नारायन मिलते हैं। माता फलगुनी, आपने जीवन दानी सरीता होने के बाद भी अशुद्धी के विकार को स्विकार किया। इसलिए, मैं आपको श्राप देती हूँ, कि आज से आप धर्थी के उपर नहीं, नीचे से प्रभाहित होंगी। जिससे कि धर्थी के उपर की बाहरी अशुद्धियों से सुरक्षित रहेंगा। और सुखे के समय, आपके जल प्रभा शेंड नहीं होगा। जिससे के प्रभावा और सुखे के समय, आपके। आपके जिससे कितलें, एक जोफे नहीं होगा। आपके बाहरें प्रथी के एक दोशए वेडाय को, कि भाईके श्राप नहीं होगा। आपके एक फ्रूदिए प्रदेश आपके अपके धर्दूर्स ये प्रकरण सर्वकाल के लिए एक मुधारण के रूप में स्थापित रहेगा कि अपने मन को सदैव बाहरी दुष्ट प्रेणाव से सुरक्षित रखना अती अवश्चक है अन्य था भले से भले मनुष्य भी पत प्रश्ट हो सकते पुत्र रहम सुरियास्थ होने को है अब हमें विश्णुपात का आशिश लेकर पिंडदान विधि को संपन करना चाहिए श्री हरी चरण की पूजा लाए राम सिया मंदिर मह आये महिमा मै विश्णुपद चीना तर्शन अर्चन सबहों की इना राम सिया राम सिया राम जै हनुमान ये गाथा मह बली हनुमत की रुचिकर लीला राम भगद की जै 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 रगु नंदन राम जै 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 मह बली हनुमान जै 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 रगु नंदन राम जै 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 मह बली हनुमान ओम नारायनाय विद्महे विष्णु देवाय थी मही तन्नो विष्णु प्रचोदयात। क्या बात है हनुमान इतने विष्णु प्रचोदयात। सामना करते समय असुर निकुम्भ ने मुझे चेतावनी दी थी। वो लोब, मो, काम आदी से सभी की सोच दूशित कर सरवत्र पाप का प्रचार करेगा प्रभू। गया की इस पावन भूमी पर गव माता और भलगुनी माता जैसी सदा आत्माओं को अपनी सोच के दुश प्रभाव से ग्रसित करने वाला। राम राजस थापित होने के पूर्वी अपने कुटिल सोच से, अपने कुचसित सोच से इस संसार में मेगनाथ और रावड जैसे दुश्टों को पुनहां उत्पन्न कर दे। यदि अब वो दुश्ट राक्षस ये रणनीती अपना रहे हैं तो हमें भी यथा शिग्र उसका तोड़ सोच लेना चाहिए भाईया। अयोध्या लोटने पर सर्व प्रथम संसार के कोने कोने से महा अग्यानी, महा तपस्वी, महा रिश्यों को आमंत्रित कर अयोध्या की राजसभा में इस विशे पर विचार होगा। संसार के सभी कोनों में अधर्म के प्रभाव को इस्थापित करने से रोगने के लिए कोई उपाय तो अवश्य होगा। अब मात्र एक ही उपाय है। प्रणाम मारिशी अगस्त्य है। कल्यान हो संसार को पाप मुक्त करने का और अधर्म के विस्तार को रोगने का एक ही उपाय है। आप अश्व मेध यग्यकर संपूर्ण संसार में राम राज्य स्थापित करें। ताकि कोने कोने में धर्म का राज्य हो। और अधर्म को अपना फन उठाने का स्थान ही ना मिले। महारिशी, आपके शुबा गमन से आयोध्या की ये राज्य स्थापित धन्य हुई। कृपया, राज सिंगासन का ये स्थान गड़ैन कर मुझे और संपूर्ण आयोध्या को कृतार्थ करें। महारिशी, यदि आपके अनुसार अश्वमेग यग्य से ही अधर्म के विस्तार को रोका जा सकता है। तो मैं दश्रत पुत्र अयोध्या सेवक राम ये घोशना करता हूं कि मैं एक नहीं कई अश्वमेग यक्य करूगा। परांतो श्वरान रहे यग्य का मुहूरात काली ही है। और ये यग्य विशेश अश्व से ही संभाव है। इसलिए यग्य को यथा विधी प्रारंभ करन हेतु कल प्रादै सूर्योधय के पूर्व मंगल स्नान के लिए उस अश्व का अयोध्या में उपस्तित रहना आवश्चक है। हे महरशी मुझे बताने की कृपा करें। कि ये विशेश अश्व कहां मिलेगा। उसे यहां लाने का कार्य कर मुझे इस महान अश्वमेद यग्य के साथ रामराज की स्थापना में सहायक बनने का सौभाग्य प्राप्त करने की आप मुझे अनुमत दीजिए। ऐसा अश्व पूरुवत्तर के नारायन पूर नामक राज्जी में राजा कुशल और उनके भ्राता राजा मंगल के सनरक्षन में है। दोनों ही भ्राता बड़े धार्मिक प्रवृत्ति के हैं और दोनों ही महान प्रभु भक्त हैं। और हनुमान तुम्हारे प्रति उनके मन में अपार श्रद्धा है। तुम्हें उनसे उस अश्व को लेकर आना होगा। परन्तु न्याय और धर्मिके अनुसार ही लाना होगा। वो अश्व तुम्हें। हरण कर। अनिथा बल पूर्वक लाया गया अश्व। यग्य के योग्ये नहीं होगा। मैं धर्म और न्याय संगत मार्क से ही उनसे अश्व मांग कर लाऊंगा। हमारे राज्य में आपका स्वागत है। उनकी सोच को प्रभावित कर। तुम्हारे विरुद्ध खड़े कर देंगे हम। धर्म की स्थापना में सयोग करना प्रतेक व्यक्ति का कर्तव्य है। और सबको इसका पालन भी करना चाहिए।